तो दोस्तों इंडिया में मोबाइल गेमिंग का क्रेज़ काफ़ी बढ़ चुका है और इसीलिए PUBG, free fire, call of duty से गेम जो है वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुके हैं और इस चीज़ को देखते हुए मोबाइल कंपनीज भी नए नए गेमिंग smartphone को लॉन्च कर रहे हैं, जिसमें आपको गेमिंग के नए प्रोसेसर और नए नए फीचर मिल जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी एक अच्छा गेमिंग smartphone परचेस करना चाहते हैं, वो भी अंडर टेन थाउजेंड की रेंज में, तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा टॉप फाइव बेस्ट smartphone के बारे में, जिसमें आपको गेमिंग के तगड़े प्रोसेसर मिलेंगे और गेमिंग की न्यू न्यू फीचर भी मिल जाएंगे। और इन सभी फ़ोन में आप PUBG, free fire, call of duty को स्मूथली खेल सकते हैं मीडियम सेटिंग पर। हमने मार्केट में अवेलेबल smartphone को यूज़ किया है और उसमें से बेस्ट में से बेस्ट smartphone को आपके लिए सिलेक्ट किया है और इन टॉप फ़ोन की लिस्ट को तैयार किया है। हम आपको most value for money smartphone के फीचर और प्राइस डिटेल में बताएंगे और ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए इस वीडियो को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखते रहिएगा। तो चलिए टॉप फाइव की रैंकिंग शुरू करते हैं। तो दोस्तों नंबर फाइव पर रखते हैं हम रियलमी की तरफ से आने वाला रियलमी का सी ट्वेंटी फाइव। तो दोस्तों अगर आप रियलमी का कोई smartphone ढूंढ रहे हैं जिसमें आपको लार्जेस्ट डिस्प्ले मिल जाए, यानी बिग डिस्प्ले का सपोर्ट मिल जाए, बिग बैटरी का सपोर्ट मिल जाए और साथ ही में प्रोसेसर जो है वो तगड़ा हो, तो दोस्तों आप ये रियलमी सी ट्वेंटी फाइव देख सकते हैं। दस हज़ार की प्राइस में लॉन्च हुआ है, चार चौंसठ का वेरिएंट मिल जाता है आपको यहाँ पर। बात कर लेते हैं डिजाइन की, तो दो कलर में अवेलेबल है smartphone, ग्रे ब्लैक और ग्रे ब्लू। सबसे पहले बात करते हैं और चीज़ों की, तो बैक साइड पर आपको ट्रिपल रियर Camera मिल जाता है, वहीं रिफ्रेश का सपोर्ट है और बैक साइड पर आपको रियर फिंगरप्रिंट का सपोर्ट दिया गया है। बात करते हैं डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले दिया गया है। डिस्प्ले की कलर क्वालिटी को और इंप्रूव करने के लिए सोलह पॉइंट सेवन मिलियन कलर का इस्तेमाल किया गया है। बाकी यहाँ पर आपको सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है और प्रोटेक्शन जो है वो गोरिल्ला ग्लास थ्री की दी गई है। बात कर लेते हैं बैटरी की, तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, एटी वाट का फास्ट चार्जिंग मिलता है बॉक्स के अंदर ही। बात कर लेते हैं प्रोसेसर की, तो मीडियाटेक हेलियो जी सेवेंटी का प्रोसेसर यूज़ किया गया है इस फोन में, तो यहाँ पर आप गेमिंग अच्छे से कर सकते हैं। साथ ही में बात करते हैं कैमरास की, तो तेरह मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर Camera मिल जाता है, दो मेगापिक्सल का आपको पोर्ट्रेट और दो मेगापिक्सल का माइक्रो दिया गया है। इससे आप वन जीरो जीरो पी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। आठ मेगापिक्सल का सेल्फी Camera है और यहाँ पर आपको फोन के अंदर डेडिकेटेड स्लॉट का सपोर्ट दिया गया है, यानी दो सिम एक मेमोरी कार्ड लगा पाओगे। और यहाँ पर जो फोन है इसमें आपको रियलमी का यू आई टू पॉइंट जीरो दिया गया है और ये फोन जो है वो एंड्रॉइड इलेवन के साथ आता है। तो दस हज़ार के प्राइस में अच्छा देखने को मिल जाता है, लेकिन अगर आपको और भी अच्छी डिस्प्ले चाहिए, परफॉर्मेंस और अच्छा चाहिए, बैटरी अच्छी चाहिए, तो डेफिनेटली आप smartphone स्किप करके नेक्स्ट smartphone की ओर देख सकते हैं। तो दोस्तों नंबर फोर पर रखते हैं मोटोरोला की तरफ से आने वाला मोटोरोला जी टेन पावर। तो दोस्तों smartphone का जो प्राइस है लगभग दस हज़ार है और दस हज़ार के प्राइस में आपको क्या क्या मिल जाता है। अगर आप एक अच्छा Camera वाला smartphone ढूंढ रहे हैं वो भी दस हज़ार की रेंज में, तो डेफिनेटली आप smartphone को चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं डिजाइन की, तो दो कलर में अवेलेबल है, ओरा ग्रे और ओरा ब्लू। यहाँ पर आपको बैक साइड पर कोड रियर Camera मिलता है, वहीं रिफ्रेश का सपोर्ट है और बैक साइड पर आपको रियर में फिंगरप्रिंट का सपोर्ट भी दिया गया है और जो डिजाइन है वो टेक्सचर डिजाइन का यूज किया गया है। बात करते हैं डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का मैक्स विजन एच डी प्लस डिस्प्ले दिया गया है। अगर फुल एच डी होती तो और भी अच्छी बात होती। बात कर लेते हैं smartphone की बैटरी लाइफ की, तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है और यहाँ पर आपको कोई भी फास्ट चार्जिंग की सुविधा देखने को नहीं मिलती है। बात कर लेते हैं smartphone के ओ एस एंड परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन का फोर सिक्सटी का प्रोसेसर मिलता है, जो कि दोस्तों नॉर्मल यूसेज में काम आ सकता है, लेकिन अगर आप हेवी यूजर हैं, ज़्यादा गेमिंग का इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली smartphone को स्किप कर सकते हैं। बाकी एंड्रॉइड इलेवन का सपोर्ट मिलता है आपको फोन के अंदर। और बात कर लेते हैं smartphone की कैमरास की, तो यहाँ पर आपको बैक साइड पर 48 मेगापिक्सल का कोड रियर कैमरा मिलता है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था शुरू में जिस फोन में जो कैमरा है वो सबसे ज़बरदस्त है, जितने भी smartphone बताऊंगा कैमरा आपको इस फोन में ज़बरदस्त देखने को मिलता है। तो इतना कुछ देखने को मिलता है और साथ ही में आपको क्लीन स्टॉक देखने को मिलता है, यानी कोई भी ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलेंगे, प्री इंस्टॉल ऐप देखने को नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों दस हज़ार की रेंज में कंप्लीट पैकेज बनता है, लेकिन इसमें कुछ कमियां भी है। अगर आपको दोस्तों और भी इंप्रूव परफॉर्मेंस चाहिए, जैसे डिस्प्ले आपको बड़ी चाहिए, फुल एच डी चाहिए और यहाँ पर दोस्तों आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए और साथ ही में आपको दोस्तों सिक्स जी बी रैम चाहिए, तो डेफिनेटली आप smartphone को स्किप करके नेक्स्ट smartphone की ओर बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों नंबर थ्री पर रखते हैं माइक्रोमैक्स की तरफ से आने वाला इन नोट वन। तो दोस्तों smartphone का जो प्राइस है लगभग दस हज़ार है और दस हज़ार रुपये में दोस्तों आप एक इंडियन फ़ोन ले सकते हैं। और साथ ही में आपको यहाँ पर ओएस जो है वो आपको क्लीन देखने को मिलता है, यानी कोई भी ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलते हैं। साथ ही में फुल एच डिस्प्ले मिलती है। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग की, तो दस हज़ार में लॉन्च हुआ है, चार चौंसठ का आपको वेरिएंट मिल जाता है। बात करते हैं डिज़ाइन की, तो जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक है इस फोन का, दिखने में काफ़ी बढ़िया लगता है। बैक साइड पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिल जाता है, वहीं एलईडी फ्लैश का सपोर्ट है और बैक साइड पर आपको फिंगरप्रिंट का सपोर्ट भी दिया गया है। बात कर लेते हैं डिस्प्ले की, तो 6.7 इंच का फुल एचडी डिस्प्ले दिया गया है, जो कि पंच होल कटआउट के साथ आता है। जो डिस्प्ले है दस हज़ार की प्राइस में काफ़ी अच्छी दी गई है। बात कर लेते हैं smartphone की बैटरी की, तो यहाँ पर आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी मिल जाता है, एटी वोट का फास्ट चार्जिंग मिल जाता है। बात कर लेते हैं smartphone की प्रोसेसर की, तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक हेलियो जी एटी का प्रोसेसर मिलता है। तो अगर आप गेमिंग लवर हैं तो डेफिनेटली आप smartphone में अच्छे से गेमिंग कर सकते हैं। बात करते हैं कैमरास की, तो यहाँ पर आपको बैक साइड पर ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है फोर्टी एट मेगा का। तो यहाँ पर आप फोटो और वीडियो काफी अच्छे से ले सकते हो, लेकिन जो सेल्फी कैमरा है उसमें थोड़े से आपको बग्स देखने को मिलते हैं। और दोस्तों इस फोन में आपको प्योर एंड्रॉइड ओएस एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, यानी फोन में आपको कोई भी ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलेंगे, प्री इंस्टॉल ऐप देखने को नहीं मिलेंगे, यानी आपको क्लीन यूआई देखने को मिलेगा। और दस हज़ार की प्राइस में कंप्लीट पैकेज बनता है। अगर दोस्तों आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए, रैम रोम ज़्यादा चाहिए, रिफ्रेश रेट चाहिए, तो डेफिनेटली आप smartphone को स्किप करके नेक्स्ट smartphone की ओर देख सकते हैं। तो दोस्तों नंबर टू पर रखते हैं पोको की तरफ से आने वाला पोको का एम थ्री smartphone. तो दोस्तों smartphone की जो प्राइस है लगभग ग्यारह हज़ार है। अगर आप इसे फेस्टिवल या किसी ऑफर्स में खरीदते हैं तो आपको ये हज़ार से डेढ़ हज़ार डिस्काउंट में मिल जाएगा, यानी दस हज़ार के आपको नीचे smartphone देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं डिजाइन की, तो यहाँ पर आपको दोस्तों बैक साइड पर लेदर बैक देखने को मिलता है। जो डिजाइन है वो काफी अच्छा देखने को मिलता है। बैक साइड पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है और वहीं एलईडी फ्लैश का सपोर्ट है। और यहाँ पर आपको साइड में पोको का ब्रांडिंग दिया गया है। बात करते हैं डिस्प्ले की, तो 6.5 इंच का आपको डिस्प्ले दिया गया है, जो कि फुल एचडी है। तो दस हज़ार से ग्यारह हज़ार की प्राइस में आपको जो डिस्प्ले है वो काफ़ी अच्छा दिया गया है। बात कर लेते हैं ओएस एंड परफॉर्मेंस की, तो स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी टू का प्रोसेसर दिया गया है। तो यहाँ पर आप मीडियम सेटिंग पर गेमिंग अच्छे से कर सकते हो, मल्टीटास्किंग भी कर सकते हो। और यहाँ पर दोस्तों ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है फोर्टी एट मेगापिक्सल का, तो कैमरा जो है काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। फ्रंट कैमरा और भी बेहतर है इसका।
बात कर लेते हैं यहाँ पर दोस्तों बैटरी लाइफ की, सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है और आपको फिफ्टी वोट का नॉर्मल चार्जिंग मिल जाता है and stereo speaker and Dolby का सपोर्ट भी मिल जाता है। तो दोस्तों देखा जाए तो ग्यारह हज़ार रुपये की रेंज में कंप्लीट पैकेज बनता है और यहाँ पर आपको पोको का क्लीन एक्सपीरियंस भी देखने को मिल जाता है, यानी कोई भी ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलेंगे, एड देखने को नहीं मिलेंगे, प्री इंस्टॉल। तो ग्यारह से दस हज़ार रुपये की प्राइस पे ये कंप्लीट पैकेज बनता है। अगर आप इसे फेस्टिवल में खरीदते हो तो आपको काफ़ी फायदा होगा कि उसमें आपको रैम रोम ज़्यादा दिया गया है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों नंबर वन पर रखते हैं हम इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला इन्फिनिक्स का हॉट टेन एस। तो दोस्तों दस हज़ार की प्राइस में गेमिंग लवर्स के लिए काफ़ी अच्छा smartphone है। यहाँ पर आपको डिस्प्ले बढ़ा दिया गया है, प्रोसेसर तगड़ा दिया गया है। सबसे पहले बात करते हैं smartphone की प्राइसिंग की। तो दस हज़ार में smartphone लॉन्च हुआ है। यहाँ पर आपको चार चौंसठ का वेरिएंट मिल जाता है। बात करते हैं डिज़ाइन की, तो बैक साइड पर आपको टेक्सचर डिज़ाइन दी गई है जो कि दिखने में काफ़ी बढ़िया लगती है। साथ ही में आपको बैक साइड पर ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है और यहाँ पर आपको ए आई कैमरा भी मिल जाता है और नीचे की तरफ आपको एल ई डी का सपोर्ट दिया गया है और यहाँ पर आपको बैक साइड पर फिंगरप्रिंट का सपोर्ट भी दिया गया है। बात करते हैं डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको 6.8 इंच की H D plus drop notch देखने को मिलती है, जो डिस्प्ले काफ़ी बड़ी देखने को मिलती है। साथ ही में आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी दिया गया है। बात करते हैं ओ एस एंड परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक का हेलियो जी एटी फाइव का प्रोसेसर मिलता है जो कि गेमिंग प्रोसेसर है, तो काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर है ये। बात करते हैं कैमरास की, तो बैक साइड पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है 48 मेगापिक्सल का। तो कैमरा जो है वो नॉर्मल है, इतना खास नहीं है। और यहाँ पर आपको दोस्तों बता दूँ सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी मिलता है और एटी वाट का फास्ट चार्जिंग मिल जाता है। तो इतना कुछ देखने को मिलता है आपको और एंड्रॉइड 11 पर ये रन करता है। तो ये कंप्लीट पैकेज बनता है। यहाँ पर कैमरा जो इतना खास नहीं है, अगर आप लेना चाहते हो कैमरे के मामले में कोई smartphone तो पोको का देख सकते हो और एक मोटो जी टेन पावर, ये smartphone काफ़ी बढ़िया है। तो दो smartphone चेकआउट कर सकते हो आप कैमरे के मामले में। बाकी गेमिंग के मामले में चाहते हो तो डेफिनेटली आप ये smartphone चेकआउट कर सकते हो। तो दोस्तों आप कमेंट करके बताइए आप क्या राय रखते हैं इस फोन के बारे में, कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगने पर लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर कीजिएगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।